सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके Crack Exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 23 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में किसे भारत के नए चुनाव आयुक्त यानी कि इलेक्शन कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा राजीव कुमार को। तो अभी भारत सरकार ने पूर्व वित्त सचिव हैं ये राजीव कुमार और इन्हीं को नए चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है। अभी आपको पता होगा, हमने पढ़ा था जो चुनाव आयुक्त थे आपके अशोक लवासा, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। क्यों इस्तीफा दिया था उन्होंने? क्योंकि वो एशियन डेवलपमेंट बैंक में वाइस प्रेसिडेंट बन गए थे, इसलिए उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। तो अब उनकी जगह आए हैं ये राजीव कुमार। अच्छा बताओ, हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो आंसर होगा सुनील अरोड़ा। कौन से नंबर के हैं? ट्वेंटी थर्ड नंबर के हैं। तो एक तो हमारे हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मुख्य चुनाव आयुक्त, और दो हमारे होते हैं इलेक्शन कमिश्नर यानी कि चुनाव आयुक्त, जिसमें से एक बन गए हैं राजीव कुमार, किन की जगह? अशोक लवासा की जगह। और दूसरे कौन है? दूसरे का नाम भी आप याद रखो, सुशील चंद्र है। अच्छा, अगर एक प्रश्न मैं आपसे पूछ लूं यहाँ पे कि नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है, तो फिर आपका आंसर क्या होगा? 25 जनवरी को। ये भी आप याद रखो। और वैसे 25 जनवरी को हम नेशनल टूरिज्म डे भी मनाते हैं, कई बार मैं आपको बता चुका हूं। बाकी पीएस रानीपसे सीआरपीएफ के नए महानिरीक्षक इंस्पेक्टर जनरल बने थे, और पी प्रवीण सिद्धार्थ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के निजी सचिव बने, और हार्दिक सतीश चंद्र शाह प्रधानमंत्री मोदी जी के निजी सचिव बने थे। बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में किसने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब जीत लिया है? तो आंसर होगा रॉनी ओसुलिवन ने। अच्छा, ये किस देश के हैं रॉनी ओसुलिवन? तो ये यूके से हैं, और अभी इन्होंने ही वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब जीत लिया है। तो ये आपको याद रखना है इनका नाम। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको उस भारतीय क्रिकेटर का नाम बताना है जिसने अभी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 जो घोषित हुए थे उसमें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 जीता है। तो आंसर होगा रोहित शर्मा। तो एक्चुअली अभी खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुरस्कारों की घोषणा कर दी है, जिसमें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो ये जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, ये भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है, और 2020 में ये पांच खिलाड़ियों को दिया गया है, और ये पहला मौका होगा जब ये पांच खिलाड़ियों को दिया जा रहा है। और वह पांच खिलाड़ी कौन-कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। रोहित शर्मा है, क्रिकेटर में दिया, क्रिकेटर हैं ये। Manika Batra table tennis player हैं। मरियप्पन थंगावेलू ये पैरा एथलीट हाई जंपर हैं। विनेश फोगाट रेसलर हैं। Rani Rampal women hockey player team की कैप्टन है ये। और आपसे प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है?
आपको उन भारतीय क्रिकेटर का नाम बताना है। तो इनमें क्रिकेटर कौन है? रोहित शर्मा इसका आंसर हो जाएगा। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कब और किसको मिला था, तो 1991 में दिया गया था ये। आ, किसको दिया गया था? चेस प्लेयर है हमारे विश्वनाथ आनंद जी को। तो वो भी आपको याद रखना है। पहला, पहला किसको दिया गया था, पहला आपको पता होना चाहिए। अच्छा, राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में और भी पुरस्कार होते हैं, जैसे कि ध्यानचंद पुरस्कार, अर्जुन अवार्ड, तो ये किन किन को मिले हैं, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं एग्जाम में। तो मैं आज पूरी कोशिश करूंगा कि आज शाम तक आपको राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों पे एक डेडिकेटेड वीडियो मिल जाए सेपरेट, जिसमें हम केवल उसी के बारे में चर्चा करें। और अगर आप लोग भी चाहते हो कि शाम तक आपको कैसे भी करके वो वीडियो मिल जाए तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। आप में से ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर इंटरेस्टेड होंगे तो मैं भी पूरी कोशिश करूंगा कि शाम तक कैसे भी करके आपको वीडियो मिल जाए, साथ में उसकी क्विज भी आपको मिल जाए अपनी Crack Exam एप्लीकेशन पे। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। और गाइज, अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में वन अरेंज्ड मर्डर नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा चेतन भगत ने। तो लेखक हैं ये चेतन भगत और इन्होंने एक अभी अपनी एक नई बुक लिखी है जिसका नाम है वन अरेंज्ड मर्डर। तो इसका नाम याद रखना है बुक का। बाकी निरुपमा यादव, इन्होंने भी अभी एक बुक लिखी थी, क्या नाम है उसका? विशेष कोड टू विन। यतीश यादव ने लिखी थी raw a history of India's covert operations. और आरसी भार्गव, ये मारुति सुजुकी के अध्यक्ष हैं और इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? Getting competitive a practitioner's guide for India. तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने बुंदेलखंड में जल संसाधन प्रबंधन के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा इजराइल के साथ। तो अभी उत्तर प्रदेश की सरकार ने बुंदेलखंड क्षेत्र में जल संकट को हल करने के लिए इजराइल की सरकार के साथ सहयोग की योजना पर समझौता किया है। तो इसमें पानी की कमी वाले क्षेत्रों के लिए न्यू फार्मिंग टेक्नोलॉजी लाई जाएगी, जैसे कि ड्रिप सिंचाई वगैरह। तो इस तरीके से क्षेत्रीय किसानों की सहायता की जाएगी। अच्छा, इजराइल से एक और पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। अभी भारत ने इजराइल के साथ एक सांस्कृतिक समझौते पर भी हस्ताक्षर किए हैं। अब बात इजराइल की है तो ये रहा मैप में इजराइल, कैपिटल जेरूसलम है, करेंसी है इजरायली न्यू शेकेल, प्रधानमंत्री है बेंजामिन नेतन्याहू।
अभी आपको याद होगा इसराइल की एक सड़क का नाम बदल करके रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पे रखा गया था। यहाँ पे एक तेल अवीव सड़क है जिसका नाम बदला और क्या कर दिया, टैगोर स्ट्रीट कर दिया। इसके अलावा अभी हमने पढ़ा था एक अब्राहम अकॉर्ड, ये इसराइल और यूनाइटेड अरब अमीरात के बीच में एक ऐतिहासिक शांति समझौता हुआ है। अभी इसराइल ने Arrow two ballistic missile interceptor का भी सफल परीक्षण किया था। और भारत अभी इसराइल के साथ मिलकर के कोविड 19 के लिए 30 सेकंड के रैपिड टेस्टिंग किट भी डेवलप कर रहा है। इसराइल ने अभी ऑफेक 16 स्पाई सैटेलाइट को भी लॉन्च किया था। और भारत की एक IT company है टीसीएस, वो इसराइल के पहले डिजिटल बैंक को भी लॉन्च करेगी। तो ये आपको याद रखने पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड के सीईओ कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा रितेश शुक्ला। तो एनपीसीआई ने अपनी पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक company NPCI international payments limited को लॉन्च किया है। और इस कंपनी का उद्देश्य क्या है? एनपीसीआई की घरेलू भुगतान तकनीकों जैसे कि यूपीआई और रुपे कार्ड वगैरह, इनको दूसरे देशों में फेमस बनाना। तो अभी एनपीसीआई ने रितेश शुक्ला को एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड का सीईओ नियुक्त किया है। बाकी दिलीप ओमान की बात करेंगे, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने। प्रदीप कुमार जोशी UPSC के अध्यक्ष बने और थियरी डेलापोर्ट विप्रो के एमडी सीईओ बने थे। एनपीसीआई मतलब होता है national payment corporation of India, जिसकी स्थापना 2008 में हुई थी। मुंबई में मिल जाएगा हेडक्वार्टर। और इसके एमडी सीईओ दिलीप असबे बने हैं। और इसके नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन बने? विश्व मोहन महापात्रा। अभी आपको याद होगा एनपीसीआई ने एनएथ रिवॉर्ड्स नाम से एक लॉयल्टी प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था और पाई नाम से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी वर्चुअल असिस्टेंट भी लॉन्च किया था। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान को शुरू किया है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश की सरकार ने। तो अभी मध्य प्रदेश की छतरपुर पुलिस ने एक संकल्प बुजुर्गों के नाम नाम का एक अभियान शुरू किया है। तो इस अभियान में पुलिस बुजुर्ग व्यक्तियों के भोजन से लेकर उनके स्वास्थ्य तक की देखभाल कर रही है। और ये अभियान मध्य प्रदेश पुलिस के आदर्श वाक्य यानी कि देशभक्ति जनसेवा के अनुरूप चलाया जा रहा है। अब बात मध्य प्रदेश की है तो ये रहा मैप में मध्य प्रदेश, कैपिटल इसकी भोपाल है। आपको बताया भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक ये आपके भोपाल में ही बना है। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। पहले लालजी दास टंडन थे जिनका निधन हो गया। और मध्य प्रदेश से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी लेटेस्ट यही बन रहा है कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में लगातार चौथी बार कौन सा शहर सबसे स्वच्छ रहा है? तो मध्य प्रदेश का इंदौर रहा है। एक तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा अभी मध्य प्रदेश की सरकार ने रुक जाना नहीं योजना को भी शुरू किया था और प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को लागू करने में टॉप पे रहा है मध्य प्रदेश। अभी मध्य प्रदेश ने रोको टोको अभियान भी शुरू किया है।
और मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड ने इंतजार आपका सोशल मीडिया अभियान को भी शुरू किया था पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए। और मध्य प्रदेश की बैतूल जिला पुलिस ने आस पास योजना को शुरू किया था मध्य प्रदेश में जो सुसाइड केस होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए। एक किल कोरोना अभियान भी शुरू किया था मध्य प्रदेश सरकार ने और एक हमारा घर हमारा विद्यालय योजना भी शुरू किया था। और मध्य भारत का पहला मेगा फूड पार्क ये आपके मध्य प्रदेश के देवास में ही बना है। और याद रखना, देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम ये आपका कहाँ पे खुलेगा? ये इंदौर में खुलेगा। और मिड डे मील राशन देने वाला पहला राज्य भी आपका मध्य प्रदेश ही है। कुछ और योजनाएं मैं आपको बताता हूँ जो अभी न्यूज में रही थी, जैसे कि श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया था अभी मध्य प्रदेश ने, बुखार क्लिनिक सेवा शुरू किया था, दीदी वाहन सेवा शुरू किया था, रोजगार सेतु योजना शुरू की थी, एफआईआर आपके द्वार योजना शुरू की थी, चरण पादुका पहल शुरू किया था, मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना शुरू की थी। और सबसे ज्यादा शिशु मृत्यु दर ये आपकी मध्य प्रदेश में ही है। एक थैंक्स मॉम वृक्षारोपण अभियान भी मध्य प्रदेश ने शुरू किया था। जीवन शक्ति योजना हो गई या जीवन अमृत योजना हो गई, कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना, ये सब यहीं की है। तो ये सब आपको याद रखनी है, ये सब अभी न्यूज में रही थी। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किसे एसबीआई का मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा अश्विनी भाटिया को। तो अभी अश्विनी भाटिया को एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है। ये किनका स्थान लेंगे? तो ये पी के गुप्ता का स्थान लेंगे जो मार्च में रिटायर्ड हो गए थे। आपको बता दूं एसबीआई में चार मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं, तो एक तो ये हो गए और बाकी के तीन कौन कौन है? अरिजीत बासु, सी एस शेट्टी और दिनेश खरा। बाकी मनोज सिन्हा ये अभी जम्मू कश्मीर के दूसरे लेफ्टिनेंट गवर्नर बने। गिरीश चंद्र मुर्मू ये अभी चौदहवें नंबर के कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल बने हैं। बाकी अश्विनी कुमार तिवारी ये एसबीआई कार्ड के एमडी सीईओ बने थे। तो अश्विनी भाटिया और अश्विनी कुमार तिवारी में आप कंफ्यूज मत हो जाना, इसीलिए मैंने जानबूझ करके ये ऑप्शन साथ साथ लिखे हैं। अश्विनी भाटिया तो एसबीआई के मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं और अश्विनी कुमार तिवारी अभी कुछ दिन पहले ही हमने पढ़ा था एसबीआई कार्ड के एमडी सीईओ बने थे। अच्छा, एक प्रश्न और मैं आपसे पूछता हूँ, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी सीईओ कौन बने थे? अगर ये आपको पता है तो वीडियो को दो मिनट के लिए पॉज करिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के आंसर लिखिए। इसका आंसर मैं आगे के क्वेश्चन में आपको बताऊंगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस का अधिग्रहण कौन करेगा, यानी कि कौन इसे खरीदेगा? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई लोम्बार्ड। तो अभी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस का अधिग्रहण करने की घोषणा कर दी है। तो इसे खरीदने के बाद भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस का विलय हो जाएगा, यानी कि ये मर्ज हो जाएगी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में। और इस मर्जर के बाद, इस विलय के बाद ये भारत की तीसरी सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी बन जाएगी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड। तो ये आपको याद रखना है। बाकी चोलामंडलम एमएस जनरल इंश्योरेंस अभी न्यूज में क्यों था? क्योंकि इसके मैनेजिंग डायरेक्टर नए बने थे। कौन? वी सूर्य नारायण। और एसबीआई जनरल इंश्योरेंस अभी पीछे वाले प्रश्न में मैंने आपसे पूछा था, यह भी न्यूज में था क्योंकि इसके नए एमडी सीईओ बने थे पीसी कांडपाल, प्रकाश चंद्र कांडपाल। और अभी आपको याद होगा इसने Shagun gift and insurance policy को भी लॉन्च किया था एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने। बाकी कोटेक जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे तो अभी मुथूट फाइनेंस ने कोविड 19 कवर देने के लिए कोटेक जनरल इंश्योरेंस के साथ समझौता किया था। बाकी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस की बात करेंगे तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में मिलेगा और इसके सीईओ हैं भार्गव दास गुप्ता। बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में US India strategic partnership forum द्वारा किसे 2020 के लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा आनंद महिंद्रा और शांतनु नारायण को। तो यूएसआईएसपीएफ मतलब मैंने आपको बताया US India strategic partnership forum, और इसके द्वारा महिंद्रा ग्रुप के अध्यक्ष आनंद महिंद्रा और एडोब के अध्यक्ष शांतनु नारायण को 2020 के लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। और क्यों मिलेगा इन्हें ये सम्मान? तो इन्हें यूएस इंडिया द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए ये सम्मान मिलेगा। तो इनके नाम याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में Religare health insurance company limited का नाम बदल करके क्या हो गया है? तो आंसर होगा केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड। तो अभी Religare health insurance company limited का नाम बदलकर केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड कर दिया गया है। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा गुड़गांव हरियाणा में। तो रेलिगेयर हेल्थ इंश्योरेंस की स्थापना 2012 में रेलिगेयर एंटरप्राइज लिमिटेड और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और कॉरपोरेशन बैंक ऑफ इंडिया ने की थी। तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की बात करेंगे तो अभी इसके सीएमडी बने थे कौन? एस एन राजेश्वरी। तो ये पुराने पॉइंट्स भी आपको याद होने चाहिए, मैं कभी भी किसी वक्त उठा के पूछ लूंगा आपसे, तो आपको आंसर आना चाहिए। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में भारत में ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम शुरू करने वाला पहला विदेशी बैंक कौन सा है? तो आंसर होगा एचएसबीसी इंडिया। तो अभी एचएसबीसी इंडिया ने भारत में अपने कॉरपोरेट ग्राहकों के लिए ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च किया है। तो बैंक के इस यूनिक पहल का उद्देश्य है रिन्यूएबल एनर्जी, क्लीन ट्रांसपोर्टेशन और कई तरह की इको फ्रेंडली इनिशिएटिव्स के लिए फाइनेंस करना और उसे बढ़ावा देना। दरअसल जो कॉरपोरेट्स होते हैं जो पर्यावरण संबंधी प्रोजेक्ट में निवेश करना चाहते हैं उनके लिए खास ये ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है और ये भारत में अपनी तरह का पहला और एकमात्र प्रोग्राम है। अच्छा, एचएसबीसी की अगर बात करेंगे तो अभी इसके सीईओ नए बने थे कुछ समय पहले ही, कौन बने थे? तो आंसर होगा नोएल क्विन। और एचएसबीसी का मतलब होता है Hong Kong and Shanghai banking corporation, जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको लंदन यूके में। अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था किस शहर ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में भारत का सबसे स्वच्छ शहर का खिताब जीता है? तो सही उत्तर क्या होगा? इंदौर होगा। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो कम से कम एक लाइक जरूर इसे कीजिएगा, भूलिएगा मत इसको लाइक करना और इसे अपने दोस्तों के साथ में कम से कम एक स्टडी ग्रुप में से शेयर जरूर कर दिया करें आप लोग।
तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब Ranking फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से Motivation मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.